इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो अब यह साफ हो चुका है कि बुधवार की रात पाकिस्तान में जो एरियल ऑब्जेक्ट गिरा था, जिसके बारे में डीजीआईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, वो एक मिसाइल थी। और इससे पहले जो मैंने इस टॉपिक पर वीडियो बनाया था उसमें मैंने कहा था कि भाई जो जानकारी मुझे मिली थी उस वक्त का, उसके हिसाब से मैंने वो वीडियो बनाया था। अब ये जानकारी नई आ गई है कि भाई जो मिसाइल गिरी थी वो भारतीय मिसाइल थी। भारत ने मान लिया है कि वो मिसाइल भारत से ही छोड़ी गई थी। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि भारत ने कितनी बड़ी गलती की है और इसका खामियाजा भारत को किन-किन रूप में आगे आने वाले वक्त में उठाना पड़ सकता है, और यह गलती कितनी बड़ी है, भारत की तरफ से की गई गलती, कि इसका नतीजा युद्ध हो सकता था और इसका दोषी सिर्फ और सिर्फ, यानी कि अगर युद्ध शुरू हो जाता भारत और पाकिस्तान के बीच में, तो इसका दोषी सिर्फ और सिर्फ भारत होता। इस पूरी घटना ने भारत के लिए तो चिंता की रेखाएं खड़ी की ही हैं, खींची ही हैं, लेकिन पाकिस्तान के लिए भी मुश्किल नजर आ रही है। पाकिस्तान की भी कमियां इसमें दिख रही हैं। इन सब पर मैं आपको विस्तार से जानकारी दूंगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं पाकिस्तानी सेना की भी तारीफ करना चाहूंगा। तारीफ इसलिए, पाकिस्तान की सेना तारीफ के काबिल इसलिए है क्योंकि उन्होंने एक युद्ध को टाल दिया अपने शांत, आ, क्या कहें उसको, जवाब देकर, और इसका नतीजा युद्ध हो सकता था। और अगर जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तान ने मिसाइल भी दाग दी होती तो इसका दोष भारत पर होता, पाकिस्तान की गलती नहीं होती इसमें, क्योंकि भारत की तरफ से उसके ऊपर मिसाइल दागी गई। तो पाकिस्तान के पास यह हक था जवाबी कार्रवाई करने का, और अगर वो मिसाइल जवाब में दागता तो उसकी कोई गलती नहीं होती। हालांकि ऐसा नहीं हुआ, पाकिस्तान ने बहुत शांति और सौम्यता से इस पूरी घटना को लिया और इस पर तो बिल्कुल तारीफ करनी चाहिए, भले ही वो दुश्मन मुल्क है, लेकिन फिर भी अगर अच्छा काम किया है पाकिस्तान की सेना ने तो इसके लिए तारीफ बनती है। और साथ ही मैं भारत सरकार की भी तारीफ करना चाहूंगा क्योंकि उन्होंने पहली बार सार्वजनिक रूप से अपनी गलती मानी है उन्होंने छुपाया नहीं इसे, गलती मानी, माफी मांगी है पाकिस्तान से।
मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से इस पर आधिकारिक स्टेटमेंट जारी की गई है। देखिए, ये है वो स्टेटमेंट। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इसमें कहा गया है कि 9 मार्च को रूटीन मेंटेनेंस के दौरान एक तकनीकी खराबी हुई, जिसकी वजह से गलती से मिसाइल फायर हो गई। भारत सरकार ने इसे बेहद गंभीरता से लिया है। इसके लिए एक high level court of inquiry बना दी गई है। पता चला है कि मिसाइल पाकिस्तान में जाकर गिरी है। यह घटना बेहद खेदजनक है। राहत की बात यह है कि हादसे में किसी की जान नहीं गई है।
देखिए, भले ही भारत सरकार की तरफ से इस घटना पर माफी मांगी गई है, खेद जताया गया है, लेकिन मेरे हिसाब से इतना काफी नहीं है। कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में जो भी दोषी पाया जाए, चाहे वो सेना का कोई भी कितना भी बड़ा अफसर क्यों ना हो, उसे सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि ये गलती ऐसी गलती है, ऐसी गलती थी कि इसका परिणाम बहुत भयानक हो सकता था।
आप सोचिए, मिसाइल में वॉरहेड नहीं था, इसके बाद भी जहां ये गिरी है वहां नुकसान ठीक-ठाक हुआ है। पाकिस्तान से जो तस्वीरें आई हैं उनमें साफ दिख रहा है कि मिसाइल के हिट होने से कई इमारतों को नुकसान पहुंचा है, कई दीवारें टूट गई हैं। मान लीजिए अगर किसी की जान चली जाती तो क्या होता। भगवान का शुक्र मनाइए कि किसी की जान नहीं गई, क्योंकि जहां मिसाइल गिरी है वो आबादी वाला इलाका है। भारत के एक मिलिट्री एविएशन एक्सपर्ट हैं शिव, इनका एक यूट्यूब चैनल भी है। उन्होंने सैटेलाइट इमेज के जरिए बताया है कि मिसाइल मियां चन्नू में कहां गिरी थी। देखिए, ये जहां पर इन्होंने पिन किया है, ये जो येलो कलर की पिन आपको नजर आ रही है, यहां पर मिसाइल गिरी है, यानी चारों तरफ आपको इमारतें नजर आ रही हैं। उन्होंने बताया कि इसके करीब घर भी हैं, एक टेक्सटाइल फैक्ट्री भी है, सीवेज प्लांट भी है, एक तबेला भी है, यानी किस्मत थी कि किसी की जान नहीं गई।
देखिए, मेरे हिसाब से सिर्फ गलती मान लेने से काम नहीं चलेगा। भारत की सरकार को चाहिए कि पाकिस्तान में जिनका भी नुकसान हुआ है वो भारत सरकार मुआवजा दे उन्हें, क्योंकि भाई ये भारत सरकार की गलती की वजह से हुआ है और पूरा मुआवजा, पूरी भरपाई की जानी चाहिए पाकिस्तान में जो नुकसान हुआ है। ये मैं कह रहा हूं, मेरा, मेरा हिसाब तो यही कहता है। और मैं क्यों इसे इतनी बड़ी गलती कह रहा हूं, इसकी एक वजह है, बहुत बड़ी वजह है। क्योंकि अब आप समझ रहे हैं कि इस वक्त ऐसे हालातों में जब पूरी दुनिया परेशान है, रूस यूक्रेन में ऑलरेडी युद्ध चल रहा है, ऐसे में एक और युद्ध शुरू हो जाए भारत और पाकिस्तान के बीच तो ये बिल्कुल ठीक नहीं होता। और मैं एक बार फिर पाकिस्तानी सेना की यहां पर तारीफ करूंगा कि उन्होंने बहुत ही काबिल तारीफ काम किया है शांत ढंग से इस पूरे मामले को हैंडल करने का। लेकिन अब चूंकि भारत की तरफ से गलती हो गई है, अब चूंकि भारत ने मौका दे दिया है, तो पाकिस्तान इस गलती को भुनाने का जो उसका तरीका है वो इसे नहीं छोड़ेगा।
वो हर मंच पर इस बात को लेकर जाएगा और भारत के खिलाफ भारत की मुश्किलें वो बढ़ाएगा।
भारत के लिए कई तरह से मुश्किल बढ़ेगी। पाकिस्तान को मौका मिल गया है कि वो भारत की मिसाइल तकनीक पर एक बार फिर से सवाल उठाए। पाकिस्तानी सेना की तरफ से डीजीआईएसपीआर ने बिना देर करते हुए ये सवाल भी उठा दिया था।
इस ये दो चीज़ों को बड़ा वाज़ेह बयान करता है। एक तो उनकी जो भी टीम्स हैं, जो भी ह्यूमन रिसोर्स है, जो इस तरह की हाईटेक चीज़ों को देख रही है, उनकी प्रोफेशनल प्रोएस को ज़ाहिर करता है कि वो क्या है। काफ़ी बड़ा सवालिया निशान है उसके ऊपर। और दूसरा ये उनकी टेक्नोलॉजी जो है उसके ऊपर भी बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि उस टेक्नोलॉजी में काफ़ी कमी है मेरे ख्याल में, और उसको मज़ीद उनके उनको काफ़ी काम करना पड़ेगा अपनी टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव करने में।
जाहिर है इतनी बड़ी गलती अगर होगी तो कोई भी दुश्मन मुल्क उसका फायदा उठाएगा। सेना को जो कहना था उसने कह दिया। दूसरी तरफ पाकिस्तान की सरकार भी इसे बड़ा मुद्दा बनाने जा रही है। पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं मोईद यूसुफ। उन्होंने ट्वीट कर दुनिया से अपील की है कि भारत के इस एक्शन के खिलाफ संज्ञान लिया जाए। ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि दुनिया को चाहिए कि वो भारत के व्यवहार, उसकी राजनयिक दिशा और अपने पड़ोस में शांति और स्थिरता की आवश्यकता के प्रति उसकी उपेक्षा के बारे में अपनी बंद आंखों को खोलें। दुनिया को इस घटना को तत्काल संवेदनशीलता और अलार्म के साथ देखना चाहिए। ये तो हो गई पाकिस्तानी सरकार की बात। वैसे दुनिया की तमाम इंटरनेशनल न्यूज एजेंसीज ने भी इस खबर को प्रमुखता से जगह दी है। हर बड़े अखबार ने, हर बड़े इंटरनेशनल अखबार ने इसे कवर किया है।
चलिए ठीक है, भारत की मुश्किलें बढ़ेंगी और पाकिस्तान भी अगर ये कदम उठा रहा है तो वो भी जायज है, वो उठाना चाहिए, क्योंकि भाई मिसाइल आके भारत के गिरी है, भारत ने गलती की है तो उसका फायदा वो उठाएगा और उठाना चाहिए उसको। लेकिन इसके साथ ही पाकिस्तानी एयर डिफेंस पर भी सवाल उठने शुरू हो गए हैं और ये सवाल मैं तो उठा ही रहा हूं, ये सवाल पाकिस्तान के भीतर से भी उठ रहे हैं। और ये सवाल उठाने इसलिए भी जरूरी हैं क्योंकि इससे अगर मिसाइल घुस गई है उसमें तो आपके एयर डिफेंस में कहीं ना कहीं कमजोरी है और इस कमजोरी को दूर करना पड़ेगा आपको। तो इसलिए ये सवाल उठने जायज हैं। और क्योंकि अभी आपने कुछ महीनों पहले ही या कुछ हफ्तों पहले ही चाइना से H Q nine B air defence system लिया है, तो अब सवाल यह उठता है कि अगर वो सिस्टम लगा था तो ये मिसाइल क्यों नहीं मार गिराई गई? क्यों ये मिसाइल हवा में उड़ती हुई 124 किलोमीटर का सफर उसने पाकिस्तानी सीमा के भीतर तय किया और वो जाकर पाकिस्तान में गिर गई?
मतलब उसमें एक तो ये था कि क्या इसके ख़िलाफ़ सुपरसोनिक के ख़िलाफ़ हमारे पास भी तो है ना एंटी मिसाइल सिस्टम चाइना का दिया हुआ, तो चाइना से हमने जो पिछले दिनों ही लिया है, तो क्या वो इस इलाके के अंदर उसकी बैटरियाँ मुतय्यन नहीं थीं या उनकी रीच में नहीं था? इस तरह के सवालात जो हैं डायरेक्ट या इनडायरेक्टली पूछे गए, आ, लेकिन उन्होंने इनको बड़े टैक्टफुली प्यार से वो किया।
इमरान खान साहब तो ये कहते थे कि अगर पाकिस्तान में कोई ड्रोन आएगा तो हम उसको मार गिराएंगे, अमेरिका का ड्रोन आएगा, किसी और मुल्क का ड्रोन आएगा तो हम ये नहीं है कि हम उसको जवाब नहीं देंगे, हम बड़ा सख्त जवाब देंगे, हम उसको उड़ा के रख देंगे। मैं तो इसको पर्सनली, मेरे लिए तो जो अचंभे की बात है, जो एस्टोनिशिंग चीज है कि ये 124 किलोमीटर पाकिस्तान में अंदर कैसे आ गई। हमारा अगर एयर डिफेंस सिस्टम उसको मॉनिटर कर रहा था, उसको गिराया क्यों नहीं गया, उसको चेक क्यों नहीं किया गया कि ये क्या कर सकता है। हम तो रिस्पॉन्ड इस तरह कर रहे हैं कि 124 किलोमीटर के अंदर आ गई।
जाहिर है सवाल तो उठेंगे, क्योंकि आ, मैं याद दिलाता चलूं कि बालाकोट में जब स्ट्राइक की थी भारतीय वायुसेना ने, तो उस समय भी ये बात सामने आई थी। मुझे याद है कि जो रक्षा मंत्री हैं पाकिस्तान के, वो खटक शायद हैं, उनसे जब सवाल पूछा किसी पत्रकार ने कि भाई अगर वो विमान अंदर आए, विमान इतनी अंदर तक आए भारतीय वायुसेना के, तो उसको मार क्यों नहीं गिराया गया, उसको शूट डाउन क्यों नहीं किया गया, तो इसका जवाब खटक साहब नहीं दे पाए थे। उन्होंने कहा कि रात हो गई थी और ये था और वो था, वो किसी तरह जवाब को टाल गए। अब दोबारा जब भारतीय मिसाइल ने पाकिस्तानी एयर स्पेस का उल्लंघन किया, उसमें करीब सवा सौ किलोमीटर अंदर जाकर गिरी, तो फिर से ये सवाल उठ रहे हैं कि भाई ऐसा क्या हो गया, क्यों भारतीय मिसाइल को शूट डाउन नहीं किया गया।
हालांकि पाकिस्तान में इसे लेकर प्रोपेगेंडा भी शुरू हो गया कि पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम कितना मजबूत है कि उसने भारत के मिसाइल को मार गिराया है। ट्विटर पर एक पाकिस्तानी यूजर ने लिखा कि जो मिथ था कि ब्रह्मोस मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं किया जा सकता, वो मिथ मियां चन्नू में दफन हो गया। हालांकि मैं आपको बता दूं कि अभी ये क्लियर नहीं हो पाया है कि वो ब्रह्मोस मिसाइल ही है। इसके अलावा प्रोपेगेंडा फैलाने वाला सबसे बड़ा पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल है हकीकत टीवी। उसने भी अपने वीडियो में दावा किया कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने ब्रह्मोस मिसाइल को इंटरसेप्ट किया है। हालांकि हकीकत टीवी के प्रोपेगेंडा को उसके पाकिस्तानी दर्शकों ने ही ध्वस्त कर दिया। कमेंट सेक्शन में उसके एक व्यूअर मोहम्मद बिलाल ने लिखा कि आईएसपीआर ने साफ कहा कि मिसाइल इंटरसेप्ट नहीं हुई है बल्कि अपने आप गिरी है। एक दूसरे यूजर इफ्तिखार अहमद ने भी वही लिखा कि डीजी आईएसपीआर ने कहा है कि मिसाइल अपने आप गिरी, ना कि पाकिस्तानी एयरफोर्स या फिर पाकिस्तानी एयर डिफेंस के द्वारा शूट डाउन हुई। एक और यूजर ने लिखा है कि आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी कंफ्यूजिंग थी, उन्होंने इंटरसेप्ट वर्ड का इस्तेमाल नहीं किया। उन्होंने कहा कि वो एक कम अहमियत वाली जगह पर गिरी है। प्रेस कॉन्फ्रेंस एनकरेजिंग नहीं थी। यानी कुल मिलाकर ये बात जो फैलाई जा रही है कि पाकिस्तानी एयर डिफेंस ने मिसाइल को मार गिराया, वो बिल्कुल गलत है।
पहली बात तो ये कि डीजीआईएसपीआर ने ये नहीं कहा कि वो हमने गिराया है।
उन्होंने ये कहा है कि वो खुद गिरा है।
कई लोगों को मैं देख रहा था कि वो ये कह रहे थे कि जी पाकिस्तान ने उसको मार गिराया, लेकिन जो मैंने सुना वो ये था कि हमने उसको मार नहीं गिराया, वो खुद ही नीचे गिरी है तो गिरी है। ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि वो किस तरह जो है वो चीज़ जो है वो आ, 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 नीचे गिरी और हमने उसको इतनी देर क्यों नहीं रोका? क्या वो कहीं और जा रही होती, हम उसको मॉनिटर कर रहे थे? एनी how.
यानी ये बात तो साफ है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम में लूप था, तभी भारत की मिसाइल वहां तक पहुंच पाई। चलिए, आपने ट्रैक किया, आपको सब पता था, लेकिन आप उसे शूट डाउन नहीं कर पाए। और ये तब है जब अभी हाल ही में प्रधानमंत्री आपके जो इमरान खान हैं, उन्होंने कहा था कि कोई भी ड्रोन, कोई भी चीज आएगी तो वो शूट डाउन कर दी जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और अब ये जो सवाल है कि भाई एयर डिफेंस सिस्टम क्या कर रहा था, ये सवाल का तो जवाब देना पड़ेगा। लेकिन अब मैं जो अगली बात करने जा रहा हूं वो जरा उसको न्यूट्रल होकर सोचिएगा। अगर ये मिसाइल भारत ने जानबूझकर फायर की है तो ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि भारत ने यह सोचा हो कि चलो ऐसा करके एक बार टेस्ट करते हैं कि पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम में क्या कोई लूप होल है, क्या कोई कमजोर कड़ी है जहां से भारतीय अपने मिसाइल को एंटर करा सकता है। तो अगर ऐसे सोचा जाए तो भाई भारत तो अपने मिशन में कामयाब हुआ।
ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर ऐसी ही मिसाइल पाकिस्तान की तरफ से गलती से फायर की गई होती तब भी मैं ये सवाल उठाता, क्योंकि ये बिल्कुल जेन्युइन सवाल है। मिसाइल फायर करने में ऐसा नहीं होता कि बटन दबाया और मिसाइल उड़ चली। उसे टेस्ट फायर करना हो या फिर हकीकत में दुश्मन देश पर फायर करना हो, इसका एक लंबा प्रोसीजर होता है, उसमें कई लोग शामिल होते हैं, एक चेन ऑफ कमांड होती है। ऐसा नहीं हो सकता कि किसी एक ने चाह लिया कि मिसाइल फायर कर दूं तो ये मुमकिन नहीं है। फायर कमांड तभी एक्टिवेट होता है जब उसके सारे एलिमेंट एक साथ मिलकर कमांड को पूरा करें। इसमें उसके फायर कंट्रोल सिस्टम से लेकर ह्यूमन इंटरफेरेंस भी शामिल है। हाँ, एक बात हो सकती है कि मिसाइल फायर की गई पूरे कमांड के साथ, लेकिन बाद में तकनीकी खामी आ गई, वो कंट्रोल में नहीं रह गई और वो पाकिस्तान की तरफ मुड़ गई, या उसने कोई डिफॉल्ट नेविगेशन कमांड उठा लिया जिसमें पहले से ही पाकिस्तान का कोई टारगेट डाला गया होगा। कहने का मतलब यह है कि हकीकत तो पाकिस्तान कभी नहीं जान पाएगा कि क्या वाकई मिसाइल गलती से फायर हुई या फिर गलती की आड़ लेकर जानबूझकर फायर की गई।
जो हम लोग जो जानते हैं कि मिसाइल कैसे फायर होते हैं, कैसे अपने तब्दील करते हैं डायरेक्शन, तो ये बात मानने वाली नहीं है।
हम्म। हम्म।
कम से कम मैं नहीं मानता कि ये कोई गलती थी, गलती से फायर हो सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
उसके बाद गलती से वो मुड़ मुड़ कर पाकिस्तान की तरफ भी आ गया और गलती से ऐसे इलाके में चला गया और फिर गलती से गिर गया।
हम्म।
पाकिस्तान को कितना बड़ा खतरा था।
हम्म।
मेरा ख्याल है कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में लेकर जाने वाली बात है, यूएन के लेवल पे लेकर जाने वाली बात है कि एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल पाकिस्तान पर दागा गया है।
हम्म।
और उसके बहुत सारे वजूहात हो सकती हैं। तो मेरा ख्याल है कि हमारा रिएक्शन वीक है, कमज़ोर है।
ये बात मुझे सबसे ज़्यादा अपील की कि भारत ने ये तजर्बा करना था और उसने इस इलाके के अंदर जिस कॉरिडोर में करना था उससे एयर ट्रैफिक नहीं गुजरती, तो लिहाजा उसने किसी को बताना मुनासिब सम, नहीं समझा। सर्टन लेवल पे आके उनका उससे कंट्रोल हट गया और वो नब्बे के जाविये के ऊपर मुड़ के पाकिस्तान घुस गया। आप कहेंगे कि कितना अकलमंद बम्ब सी, वो परले पासे क्यों नहीं बढ़िया है, लेकिन क्या किया जाए, ठीक है। तो मेरा ख्याल है कि शायद इसको ये भी एक हो सकता है कि India ने पाकिस्तान की उस कैपेसिटी को चेक करने के लिए ये डाइवर्ट किया हो ताकि हम उसके ऊपर मिसाइल मारें और उसको हमारी लोकेशंस का, सलाहियतों का पता चल जाए, ठीक है।
जाहिर है इस पर लंबे वक्त तक चर्चा होगी, भारत में भी चर्चा होगी और पाकिस्तान में भी चर्चा होगी। और साथ ही एक और सवाल उठ रहा है भारत से, वो ज्यादातर सवाल उठ रहा है कि भाई ब्रह्मोस अगर मिसाइल थी, ये मान लिया जाए कि ये मिसाइल ब्रह्मोस थी, तो वो अब पाकिस्तान में जाकर गिरी है, अब क्या वहां जो उसका मलबा है, जो उसकी डबरी है, क्या उससे पाकिस्तान कॉपी कर सकता है ब्रह्मोस मिसाइल को? ये सवाल का जवाब देना इसलिए भी ज्यादा जरूरी है क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान अमेरिकी टोमाहॉक मिसाइल को कॉपी करके बना चुका है, वो भी तब जब ये मिसाइल पाकिस्तान में गिर गई थी।
तीन बार पाकिस्तान के पीएम रहे नवाज शरीफ ने दावा किया था कि पाकिस्तान ने रिवर्स इंजीनियरिंग के जरिए अमेरिकी टोमाहॉक क्रूज मिसाइल की कॉपी बना ली है, जिसे बाबर मिसाइल कहा जाता है। पाकिस्तानी न्यूज वेबसाइट एक्सप्रेस ट्रिब्यून में छपा साल 2020 का यह आर्टिकल है। इसमें बताया गया था कि पाकिस्तान को अमेरिकी टोमाहॉक मिसाइल उन्हें बलूचिस्तान में मिली थी, जिसे वो लेकर आए, फिर उसे रिवर्स इंजीनियरिंग के बाद बाबर नाम से क्रूज मिसाइल बना ली। लेकिन उस टोमाहॉक में और इस भारतीय मिसाइल में फर्क है। टोमाहॉक उन्हें बिल्कुल सही सलामत मिली थी, यानी उसमें किसी तरह की कोई डैमेज नहीं थी। जबकि मान लें कि यह भारत की ब्रह्मोस मिसाइल ही है तो इसकी हालत तस्वीरों में देखी जा सकती है। यह पूरी तरह तबाह हो चुकी है, छोटे मोटे पुर्जों के अलावा और कुछ भी साबुत नहीं दिख रहा है। इसीलिए मेरे हिसाब से इसकी नकल बना पाना पाकिस्तान के लिए करीब करीब नामुमकिन है।
बाकी इस पर अगर आपको ज्यादा जानकारी चाहिए तो अल्फा डिफेंस का चैनल है यूट्यूब, वहां पर उन्होंने इस पर बड़े ही विस्तार से वीडियो बनाकर रखा है, तो वहां पर आप जाकर देख सकते हैं। लेकिन मोटा मोटी मैंने आपको बता दिया कि ऐसा कर पाना बहुत मुश्किल है जो हालात दिखे। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, क्योंकि सही और सटीक और सबूतों से भरा हुआ वीडियो यहां आपको मिलता है Defence Detective पर। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। और हां, जाते जाते उन लोगों से गुजारिश है जो पहली बार चैनल पर आए हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ऐसे शानदार वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।